नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपके स्वागत है। आज मैं बात करने वाला हूं इंडियन बैंक के मोबाइल बैंकिंग को कैसे एक्टिवेट करना है। तो अगर आपके पास भी इंडियन बैंक में बैंक अकाउंट है, अगर आप चाहते हो इंडियन बैंक के मोबाइल बैंकिंग को फर्स्ट टाइम एक्टिवेट करना है तो कैसे आपको यहाँ पर एक्टिवेट करना है, मैंने यहाँ पर आपको लेटेस्ट प्रोसेस के थ्रू डिटेल्स में बताने वाला हूँ। तो वीडियो कंप्लीट देखते हैं तो अभी आपको यहाँ पर डिटेल्स में पता चलेगा इंडियन बैंक के मोबाइल बैंकिंग को कैसे एक्टिवेट किया जाता है। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं।
इंडियन बैंक की मोबाइल बैंकिंग को एक्टिवेट करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने मोबाइल पर जो प्ले स्टोर है प्ले स्टोर को ओपन करना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पर टाइप करना है इंडियन मोबाइल बैंकिंग। जैसे मैंने यहाँ पर टाइप कर रहा हूँ, आपको भी यहाँ पर इसी तरीके से टाइप करना है। जैसे कि आपको यहाँ पर दिखाई देगा इंडियन मोबाइल बैंकिंग ऐप, तो क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पर थोड़ा सा नीचे की तरफ आना है, आपको यहाँ पर दिखाई देगा इंडियन मोबाइल बैंकिंग ऐप, तो आपको क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। आपको यहाँ पर 10 मिलियन बंदे ने डाउनलोड करते हुए दिखाई देगा, जैसे कि यहाँ पर दिखाई दे रहा है। नेक्स्ट आपको यहाँ पर इंस्टॉल दिखाई दे रहा है, इंस्टॉल के ऊपर क्लिक कर देना है। अगर आप डायरेक्ट इसको डाउनलोड करने चाहते हो, इस वाले वीडियो के नीचे मैंने इसका लिंक दे रखा हूँ, क्लिक करके आप डायरेक्ट वहां से भी डाउनलोड कर सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। नेक्स्ट यहाँ पर देख सकते हो हमारे यहाँ पर मोबाइल बैंकिंग इंस्टॉल हो चुका है। अगर आप इसको डायरेक्ट डाउनलोड करने चाहते हो, इस वाले वीडियो के नीचे मैंने इसका लिंक दे रखा हूँ, वहां से भी जाके आप डाउनलोड कर सकते हो। अब डाउनलोड होने के बाद आपको यहाँ पर ओपन दिखाई देगा, तो क्या करना है, ओपन के ऊपर क्लिक करना है। नेक्स्ट आपके पास इसी तरीके से पेज ओपन हो जाएगा, आपको यहाँ पर एक दो सेकेंड वेट करना है। नेक्स्ट यहाँ पर अलाउ दिखाई देगा, अलाउ के ऊपर क्लिक कर देना है।
नेक्स्ट अपने लैंग्वेज आपको यहाँ पर चूज करना है। नेक्स्ट आपको प्रोसीड के ऊपर क्लिक करना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पर दिखाई देगा वेल यूजिंग द ऐप, तो क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक करना है, मतलब लोकेशन आपके यहाँ पर अलाउ करना है। अगर अपने मोबाइल की परमिशन ऑफ है तो आपको यहाँ पर सेटिंग दिखाई देगा, सेटिंग के ऊपर क्लिक करना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पर दिखाई देगा परमिशन, तो क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर कैमरा के परमिशन देना है, कॉल के परमिशन देना है, एसएमएस के भी परमिशन यहाँ पर अलाउ कर देना है। जैसे मैंने यहाँ पर अलाउ किया, आपको भी इसी तरीके से अलाउ कर देना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पर बैक आ जाना है। बैक आने के बाद दोबारा आपको यहाँ पर प्रोसीड के ऊपर क्लिक कर देना है। अगर आपके मोबाइल पे सेटिंग ऑफ है तो ये सेटिंग करने पड़ेगा। नेक्स्ट आपको यहाँ पर ओके दिखाई दे रहा है, ओके में क्लिक कर देना है।
नेक्स्ट आपके पास इसी तरीके से पेज दिखाई देगा। अगर आप चाहते हो अपने बैंक अकाउंट में जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर है उसी मोबाइल नंबर से आपको यहाँ पर मोबाइल बैंकिंग को एक्टिवेट करना है, तो आपको क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक करना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पर अपने मोबाइल नंबर फिलअप करना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पर दिखाई देगा सेंड एसएमएस, सेंड एसएमएस के ऊपर भी क्लिक करके यहाँ पर अपने मोबाइल बैंकिंग को रजिस्टर कर सकते हो। बहुत बार यहाँ पर प्रॉब्लम होता है, मैंने यहाँ पर आसान तरीका बता देता हूँ। तो क्या करना है, सीआईएफ दिखाई दे रहा है, इसके आगे आपको यहाँ पर चेक बॉक्स दिखाई देगा, इसी के ऊपर क्लिक करना है। नेक्स्ट आपने सीआईएफ नंबर आपको यहाँ पर फिलअप करना है। अगर आपके पास सीआईएफ नंबर नहीं है तो आपको यहाँ पर दिखाई देगा नो your CIF, तो क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट आपको क्या करना है, अपने जो भी बैंक अकाउंट नंबर है वो आपको यहाँ पर फिलअप करना है। अपने बैंक अकाउंट में जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर है वही मोबाइल नंबर आपको फिलअप करना है। नेक्स्ट जो कैप्चर दिखाई दे रहा है वाले कैप्चर को यहाँ पर फिलअप कर देना है। अब सारे डिटेल्स फिलअप करने के बाद आपको यहाँ पर दिखाई देगा सेंड ओटीपी, तो क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक करना है। नेक्स्ट हमें क्या करना है, यहाँ पर ओटीपी फिलअप करना है। ओटीपी थोड़ा सा अलग से आएगा, जैसे कि आपको यहाँ पर दिखाई देगा D V two one double three, यही हमारे ओ टी पी है। तो हमें क्या करना है, यहाँ पर ओ टी पी फिलअप करना है, जैसे कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। नेक्स्ट आपको यहाँ पर वेरीफाई ओ टी पी दिखाई देगा, तो क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट हमें यहाँ पर एक दो सेकेंड वेट करना है। आप यहाँ पर देख सकते हो हमारे यहाँ पर नाम प्लस यहाँ पर जो भी सी I F number है वो यहाँ पर आ चुका है, जैसे कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। नेक्स्ट हमें यहाँ पर क्या करना है, बैग आ जाना है। बैग आने के बाद आपके पास जो भी सी I F number था वही सी I F number आपको यहाँ पर फिलअप करना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पर दिखाई देगा सेंड एस एम एस, तो क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक करना है।
यहाँ पर कुछ जरूरी चीजें आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। अगर आपके मोबाइल पर दो सिम है, आपको यहाँ पर सिम चूज करने का ऑप्शन आएगा। मेरा मोबाइल पर यहाँ पर एक ही सिम लग रहा है, इसी वजह से सिम चूज करने का कोई भी ऑप्शन नहीं आ रहा है। अगर आपके वाईफाई के थ्रू आपके मोबाइल चल रहा है तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है आपके मोबाइल पर डाटा ऑन होना चाहिए। वाईफाई के थ्रू अगर आप मोबाइल बैंकिंग को एक्टिवेट करने चाहते हो यहाँ पर आप एक्टिवेट नहीं कर सकते हो। नेक्स्ट अपने रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, ओटीपी अपने आप वेरीफाई हो जाएगा, आपको यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है। जैसे कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है हमारे यहाँ पर ग्रीन टिक हो चुका है।
नेक्स्ट आपको यहाँ पर दिखाई देगा मोबाइल बैंकिंग, तो क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक करना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पर दिखाई देगा भीम यूपीआई, तो क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक करना है। क्रेडिट कार्ड के ऊपर आपको क्लिक नहीं करना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पर छोटा सा चेक बॉक्स दिखाई देगा, इसी के ऊपर क्लिक करना है।
नेक्स्ट आपके पास इसी तरीके से एक पेज ओपन हो जाएगा। आपको यहाँ पर एक बार रीड करना है और आपको कुछ भी नहीं करना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पर एरो दिखाई दे रहा है, इसी के ऊपर क्लिक करके बैक आ जाना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पर प्रोसीड दिखाई देगा, प्रोसीड के ऊपर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पर ओके दिखाई देगा, ओके में क्लिक करना है।
नेक्स्ट आपको यहाँ पर दो ऑप्शन मिल जाएगा मोबाइल बैंकिंग को रजिस्टर करने के लिए, जैसे कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है ATM card, debit card. Next आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है आधार ऑथेंटिकेशन। दोनों प्रोसेस से यहाँ पर आप अपने मोबाइल बैंकिंग को एक्टिवेट कर सकते हो। मेरा पास यहाँ पर डेबिट कार्ड है, इसी वजह से मैं इसी के ऊपर क्लिक रहने देता हूँ। नेक्स्ट आपको क्या करना है, अपने डेबिट कार्ड के जो भी सोलह डिजिट का नंबर है वो आपको यहाँ पर फिलअप करना है। नेक्स्ट अपने डेबिट कार्ड के जो भी एक्सपायरी महीना और ईयर है वो आपको यहाँ पर इसी तरीके से सेट करना है। मैंने यहाँ पर एग्जांपल के लिए बता रहा हूँ, आपको यहाँ पर इसी तरीके से सेट करना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है पिन, तो आपको क्या करना है, एटीएम से कैश विड्रॉल करने के टाइम में जो भी फोर डिजिट का पिन यहाँ पर आप फिलअप करके कैश विड्रॉल करते हो वही फोर डिजिट का पिन आपको यहाँ पर इसी तरीके से फिलअप कर देना है। अगर आपने अभी तक एटीएम पिन जनरेट नहीं किया, इस वाले वीडियो के लास्ट में आपको एक वीडियो मिल जाएगा, उस वाले वीडियो को देख के अपने एटीएम पिन जनरेट कर सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। आप सारे डिटेल्स फिलअप करने के बाद आपको यहाँ पर प्रोसीड दिखाई देगा, प्रोसीड के ऊपर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पर बोला जा रहा है एम पिन सेट करने के लिए, तो आपको क्या करना है, अपने हिसाब से आपको यहाँ पर कोई भी फोर डिजिट का पिन यहाँ पर आप सेट कर सकते हो। आपको यहाँ पर ध्यान रखना है मोबाइल बैंकिंग को लॉगिन करने के टाइम पे काम पे आने वाला है। तो मैंने यहाँ पर पहले एम पिन सेट कर लेता हूँ। यहाँ पर आपने जो भी एम पिन फिलअप किया है सेम एम पिन आपको यहाँ पर भी इसी तरीके से फिलअप कर देना है। एम पिन सेट करने के बाद आपको यहाँ पर प्रोसीड दिखाई देगा, प्रोसीड के ऊपर क्लिक करना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है टी पिन, तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है ट्रांजेक्शन करने के टाइम में फोर डिजिट का पिन फिलअप करके आपको यहाँ पर ट्रांजेक्शन करने पड़ेगा। पहले हमने यहाँ पर लॉगिन पिन सेट किया है जो कि मोबाइल बैंकिंग को लॉगिन करने के टाइम पे काम पे आने वाला है। अभी जो हम यहाँ पर फोर डिजिट का ट्रांजेक्शन पिन सेट करने वाले हैं, मोबाइल से ट्रांजेक्शन करने के टाइम में फोर डिजिट का पिन फिल करके आपको यहाँ पर ट्रांजेक्शन करना है। वही ट्रांजेक्शन पिन आपको यहाँ पर इसी तरीके से सेट कर लेना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है कॉन्फर्म टी पिन। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर आपने जो भी फोर डिजिट का पिन सेट किया है इसी तरीके से फोर डिजिट का पिन फिलअप करना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है सबमिट, सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। इतना ही काम करने के बाद हमारे यहाँ पर मोबाइल बैंकिंग रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाता है, जैसे कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। नेक्स्ट आपको यहाँ पर ओके दिखाई दे रहा है, ओके में क्लिक करना है। नेक्स्ट अभी जो आपने एम पिन सेट किया था वही एम पिन मतलब लॉगिन पिन आपको यहाँ पर फिलअप कर देना है। लॉगिन पिन फिलअप करने के बाद आपको यहाँ पर अपने जो भी लोकेशन है यहाँ पर आपको अलाउ करना है, मतलब परमिशन देना है, इसी के ऊपर क्लिक करना है। नेक्स्ट आपके पास इसी तरीके से पेज ओपन हो जाएगा, जैसे कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। आपको यहाँ पर तीन क्वेश्चन के आंसर देना है। तो आपको क्या करना है, क्वेश्चन के आंसर देने के लिए आपको पहले इसी के ऊपर क्लिक करना है। जो भी आपको आसान लग रहा है वो आपको यहाँ पर इसी तरीके से चूज करना है। नेक्स्ट उसका आंसर आपको यहाँ पर देना है। तो इसी तरीके से तीनों क्वेश्चन के आंसर आपको यहाँ पर देना है। तीनों क्वेश्चन के आंसर देने के बाद आपको क्या करना है, थोड़ा सा नीचे की तरफ आना है। आपको यहाँ पर सबमिट दिखाई दे रहा है, सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पर दो ऑप्शन दिखाई दे रहा है, जैसे कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर दिखाई देगा ओटीपी ऑथराइजेशन पिन, सबसे ऊपर वाले चेक बॉक्स के ऊपर क्लिक करना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पर प्रोसीड दिखाई दे रहा है, प्रोसीड के ऊपर क्लिक करना है। नेक्स्ट यहाँ पर देख सकते हो हमारे यहाँ पर सक्सेसफुल हो चुका है। नेक्स्ट आपको क्या करना है, थोड़ा सा नीचे की तरफ आना है। आपको यहाँ पर होम दिखाई देगा, होम के ऊपर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट आपके पास यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन दिखाई देगा, मतलब कौन सा ऑप्शन कहाँ पर है यहाँ पर बताया जा रहा है। तो आपको यहाँ पर एक बार चेक कर लेना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पर नीचे की तरफ आना है, आपको यहाँ पर नेक्स्ट दिखाई देगा, नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। इसी तरीके से आपको यहाँ पर दिखाई देगा दोबारा, तो आपको यहाँ पर नेक्स्ट दिखाई देगा, नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है। नेक्स्ट यहाँ पर देख सकते हो हमारे जो भी मोबाइल बैंकिंग है यहाँ पर रजिस्टर हो चुका है, जैसे कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अगर आप चेक करने चाहते हो इसी तरीके से आप यहाँ पर चेक कर सकते हो। अगर आप बैलेंस चेक करने चाहते हो आपको यहाँ पर दिखाई देगा अकाउंट्स, इसी के ऊपर क्लिक करना है। अपने बैलेंस दिखाई देगा, अपने पर्सनल डिटेल्स जो भी है, जैसे कि C I F number, I F S code, अपने ब्रांच कोड, जो भी आप चेक करने चाहते हो यहाँ पर आप बहुत ही आसान तरीके से चेक कर सकते हो। उसके बाद जो भी आप ऑनलाइन घर बैठे काम करने चाहते हो यहाँ पर आप बहुत ही आसान तरीके से कर सकते हो। दोस्तों ये था छोटा जानकारी, जानकारी को अगर आपको अच्छा लगा लाइक Share Comment करना ना भूले।